नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका exam book चैनल में दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि 2020 में जो UPSI की vacancy आने वाली है उससे कोई भी information होगी या फिर कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो हमारे चैनल पर आपको सभी तरगे की जानकारियां दी जाएंगी मैंने एक पहले वीडियो बनाई थी उस वीडियो मैंने आपको ये बताया था कि UPSI 2016 में जो pattern था वो किस तरीके से change होने वाला है और क्या उसमें minimum cutoff जो जाएगी वो कितने आपको number उसमें लाने जरूरी है कितने आपको maximum number लाने जरूरी है कितने आपको portion wise minimum number लाने जरूर लेकर कोई भी अगर नया एक्जाम आता है किसी भी एक्जाम से related एक सबसे जो एक major query जो होती है major सवाल जो होता है बच्चों का वो ये होता है कि books क्या पढ़ी जाएं कोई भी एक्जाम आ जाए आपका किसी भी तरीके एक्जाम तो candidate में बहुत जारा बेचानी होती है कि मै books क्या करो और ये question भी वाजिब है क्यों क्योंकि books एक ऐसी चीच हो थी कि अगर हम correct selection of books ना रहा तो कहीं न कहीं हमारी तैयारी का जो एक पात होता है एक रास्ता होता है वो दूसरी तरफ चला जाता है जो कि हमारा exam में नुकसान दे हो जाता है तो 2020 UPSI बहुत पड़ी वेकंसी है चापण सोग प्लस वेकंसी आएगी इतनी बुड़ी वेकंसी मुझे नहीं लगता कि अभी तक कोई आई है तो इसके लिए आपको पूरी जीजान से लगना पड़ेगा तो इस वीडियो में बात करूँगा कि आपको books कौन सी पढ़नी ह क्योंकि मैंने 2016 का जो एक्जाम था वो दिया है और मेरे रेटिन और अब मेरी जो रणिंग थी PUT, PST मैंने कौलिफाइ करी है और केस जो आप सुप्रीम कोर्ट में उसके लिए मैं एक अलग वीडियो बनाऊगा कि उसमें problem क्या थी उस वेकंसी में तो इससे मैं बात करना जाता हूँ कि सबसे पहले कि आपको क्या पढ़ना चाहिए ठीक है तो 2020 UPSI 2020 के लिए महतकुन पुस्तक है जो रहेंगी और आप मेरी एक असला मानिये कि बुक्स पे ज़्यादा ना जाईए कुछ ही बुक्स सेलेक्टेट रखिए क्योंकि सेलेक्टेट बुक्स को अगर आ होता है quantitative aptitude और दूसरा होता है हमारा advanced math तो quantitative aptitude के लिए जो मैंने बुक्स पढ़ी थी हो जो कि मैं आपको एक बहुत एक confidence से बता सकता हूँ कि उस बुक ने बहुत अच्छा score किया मेरे exam में maths में वो थी objective arithmetic एक आती है राजेस वर्मा की इस बुक की खास बात यह है कि ये बुक्स आपको वो पूरी के पूरी जो topic है वो पूरा के पूरा आपको समझ में आ जाएगा बाकी जितनी भी topic है मैं खुद उन पर सारी के सारी एक topic वाज topic उसकी वीडियो बनाऊंगा तो आप हमारे चैनल पर देखते रहिए दूसरा जो major portion आता है जिससे बहुत लड़क का एडवांस में से एक वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको यह बताऊंगा कि एडवांस में आपको कौन से topic करने कौन से नहीं करने जो की बहुत जरूरी होता है जब आप यह दोनों चीज़े कर लेंगे quantitative aptitude कर लिया अंकर कड़ी जिसे बोलते हैं और उसके बाद हमने कोश्चन जो होते हैं वो ऐसे होते हैं कि डारेक्ट हुब हो कोश्चन आने के चांसेज भी रहते हैं और आपका दिमाग अच्छा ख़जा स्टार्प हो जाएगा मैस के बाद हम चलते हैं जो एक बहुत लो आपका पढ़ाई के साथ आपको high score दे जाने के लिए एक बहुत कोडिंग किसी भी एक्सान में आता,CGL से उठा एक्सान कोई जान लगा कोडिंग के अलावर किसी एक्सान में नहीं आता,吗 एक्सा मैं आटा लेकिन UPSHY में उन्हें कोडिंग डी जो की बहुत लेंदी कोडिंग डिकोर्टी से छोटी मुटी भी नहीं थीृत कुछ इस तरीके question थे मैं आपको एक उइट है- मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से उन six को गुमाया जो कि आप सकते लेकिन आप वहां पर जब आ pressure में होते हो तब आप भूरह नहीं कर पाथे तो एक book आती है अरियंत पॉब्लिकेशन की सामान बुद्धी तर्क सक्ति परिक्षन ये विश्वास करिए बहुत अच्छी किताब है बहुत कम पन्नों की किताब है कम पेजिस है 70-80 पेजिस है इसमें सारे टॉपिक बहुत डेटेल में इसमें डेस्क्राइब करे गए है इस्टेट्मेंट स्टेट्मेंट एजर्शन वाली कोशन आते हैं जो कि बहुत लड़कों गलत हो जाते हैं यूपी टरपल सी में भी ऐसी कोशन देता है तो इस बुक को आप अच्छे से कर लीजिए और इस बुक के करने के बाद आपके कुछ टॉपिक जो मैं आपको बताऊंगा एक अलग स प्रेक्टिस अगर नहीं होगी तो वहां आप फसोगे 100% उसके बाद चलते हैं आपका तीसरा टॉपिक है समान निग्यान अब इसमें देखो जो तो इसमें तीन पार्ट है पहला पार्ट है जेनरल नॉलिज दूसरा पार्ट है करेंट अफेर और तीसरा जो पार्ट आता ह वो आता है आपका IPC, CRPC, evidence और आपका traffic signals इन सबसे related आता है मेरे वाले question paper में एक IPC से question था और एक traffic signal से question था उसके मेरे notes बने हुए हैं मैं आपको वो online provide करा दूँँ और आपको समझा दूँँग कैसे आपको याद करने हैं तो इसके लिए आप rule lucent को रट जाईए general knowledge के लिए lucent एक capsule के तरह करम करेगा UPSI 2020 में क्योंकि इससे बाहर question बहुत minimum question एक दो question आता है उसमें आपको नहीं करना आपको input output ratio देखना है उसके बाद जो current affair आता है ये दो महीने current affair आती है घटना चकर की द्रस्टी ये दो महीने की आती है एक बार मतलब अगर आप एक साल ही पढ़ते तो आपको 6 पढ़नी है और रट डालिए question इनी से आएगा हूब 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 रखा हूब question और बागी last में जब आप exam आएगा उससे एक महीने पहले में आपको एक ऐसी book बताऊंगा जो constable से लेके उत्तर प्रदेश के किसी वे exam में अगर वो book आप local publication है अगर आप उस book को उठा लेते हो current affair हूब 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 रखा हूब आ जाता है आप उस समय मेरी बात मारूगे जिससे में आप वो exam हो गए तो ये दो book हो गई IBC CRP किसी के लिए मैंने आपको बता दे उसके लिए बिल्कुल भी डरने की जरूत नहीं है दो से तीन question आते हैं उसके लिए आप पूरा की पूरा महिन लगाओ कोई मतलब नहीं है दस दिन पहले उठाना उसको रट मारना वो मैं आपको करा दोगा आगे चलते हैं हिंदी भाई देखिए हिंदी एक ऐसा subject है जो की इतना scoring होता है इतना scoring होजिश में मेहनत के नाम पर कुछी भी नहीं होता है अगर आपने एक बार ढंग से समझ ली हिंदी क्लासिस हमारे चैनल पर चलने वाली हैं तो आप हिंदी पढ़ सकते हैं हिंदी मेरा personal experience यह कहता है कि मैंने हिंदी में zero था मैं बिल्कुल मुझे कुछ नहीं पता था सिर्फ हिंदी का मैंने lucent की book उठाई एक महीने पहले उठाई और word by word मैंने पढ़ी पांच बार किताब पढ़ी और 40 में से 36 question में ठीक करके आया ठीक मतलब इतनी बढ़िया book है यह कि आप आदित्य पे या इधर उदर कितनी कोई application आपको बदा है उसमें मत जाए आदित्य वाला जो book है उसमें white color की book जो है वो यूपी PCS RO के लिए बनी हुई है जो कि हिंदी का पूरा एक paper दा था अलग से उस पर जाने की जरूत नहीं है आप Lucent के book पर जाएए जो topics समझाने वाले होंगे मों मैं आपको समझाओंगा topic वाल topic चलेगा क्योंकि आप question जो है इस तरीके से आता है कि आपको question Lucent में दिया होगा Lucent में सारे हिंदी के question के जवाब दे रखे हैं बस आपको वो ढूंडना है और ढूंडना मतलब आपको वो अच्छे से पढ़ना है तो दोस्तो इसी के साथ जो है अगर जो भी candidate जो भी बच्चा एक खाकी वर्दी जैसे कि अभी भी कोरोना का time चला उसमें भी हमारी खाकी वर्दी काम कर रही है तो जिसको भी इस job में आने का एक dream job लेके आता है double star बहुत बढ़ी चीज़ होती और बहुत सारी information ऐसी है UPSI 2020 related जो कि मुझे आपको बतानी है जो आपको पता होनी चाहिए किसी भी तरीकी related कोई भी आपको queries है वो हमें comment box में बताईए अगर वो थोड़ी अच्छी query होगी बड़ी query होगी तो आपको एक अलग से वीडियो में बताई जाएगी नहीं तो आ धन्क्यू